नमस्कार। सो Vivek Gupta और GKWorks में आपका स्वागत है। और ये मैं आपको एक फंडा दूंगा क्योंकि खासकर अभी अभी ना एमबीए के रिजल्ट आ गए हैं, जो तीन मेन पेपर हैं, कैट, एनमेट और स्नैप, और उसको लेके एमबीए को लेके हमारे पास काफ़ी फ़ोन कॉल आ रहे थे। और फिर वही बेचारे बच्चे शायद चार्जेस उनके आ नहीं पाते क्योंकि उनको बहुत सारे फ़ोन आ रहे होंगे कि आ जाइए आपको फ्री में काउंसलिंग करेंगे। अगर आप मेरा पुराना वीडियो सुनोगे जो इस चैनल को फॉलो करते हैं कि जो आपको फ्री में काउंसलिंग में बुला रहा है वो क्यों बुला रहा है, तो मैं उसको रिपीट नहीं करूँगा। मैं आपको एक लॉजिक देता हूँ, उसके हिसाब से आप अपना भविष्य, अपना college चुनिए। सबसे पहली बात आपको ये समझना है कि कैसे दुनिया बहुत जल्दी बदलती है। फिर से देखिए, मैं दो तीन college का नाम नहीं लेना चाहूँगा, बट एक दिल्ली का टिपिकल college जो पीजीडीएम देता है और डायरेक्ट एडमिशन देता है, जिसमें कोई कैट या कोई जीडीपीआई सिर्फ ढकोसले के लिए होता है, हिंदी में बोलूँ तो, उस college का आज से पंद्रह साल पहले लेवल ये था, आज लेवल ये हो गया। अब आप पूछोगे सर कैसे college तो सेम टू सेम है। जी हाँ, college बेचारे ने अपना लेवल नहीं गिराया, लेकिन वो कैसे ऐसे हो गया? क्योंकि इस पंद्रह सालों में I am छः से बाईस हो गए या बीस हो गए, एम डी आई खुल गए, एस पी जैन हो गए, नारसी मोनजी ने सीटें बढ़ा दी, सिम्बायोसिस ने college बढ़ा दिए, तो वो जो अच्छे ब्रांड है ना उनके college ऊपर आ गए। अब देखिए, मैं हमेशा कहता हूँ इंस्टीट्यूट क्या होता है, good quality faculty, good infra and good बच्चे। तो पहले क्या था, 98 परसेंटाइल एंड अबव, अगर मैं कैट की भाषा में समझाऊँ, वो I am चले गए। 95 टू 98 S P Jain, M D I, Narsee Monjee, वैसे नारसी मोनजी का पेपर अलग है। तो 90 परसेंटाइल वाले बच्चे जो कि गुड क्वालिटी बच्चे माने जाएंगे, वो भी आपको ये tier two colleges, four, I M I, even BIMTech Greater Noida में जाते नज़र आते थे। अब ऊपर वाले college इतने हो गए हैं कि इन colleges को अब 70-75 परसेंटाइल के बच्चे मिल रहे हैं। अब सबसे बड़ी बात यह है कि ये बात कौन जानता है, रिक्रूटर्स। ठीक है, तो रिक्रूटर्स को ये पता है कि हमें उन कॉलेजों में जाना है ना जिनका इनपुट हाई क्वालिटी था, तो सत्तर परसेंटाइल वाले बच्चों को बुरा नहीं मानना चाहिए मेरा सुन के, तो उनको पता है कि भाई मुझे वहाँ पर जाना है जहाँ पर इनपुट अच्छा था। तो उन लोगों ने अब इन कॉलेजों में आना छोड़ दिया है क्योंकि उनके पास I am की ऑप्शन हो गई है, M D I, S P Jain, Acceleraise, gym Bhubaneswar, etcetera etcetera etcetera. तो इन इन कॉलेजों को बच्चे मिल रहे हैं लो लेवल के, तो ये तो बेचारे वहीं खड़े रह गए, लेकिन इनके चूँकि इनपुट थोड़ा सा ढीला हो गया है, उसकी वजह से वो जो टॉप क्लास कंपनीज थी उन्होंने जाना बंद कर दिया है। तो ये है पहला लॉजिक जो आपको समझना है कि पंद्रह साल पहले जिस college का नाम था वो नाम अब नीचे हो गया है। तो वो college बाय college आपको चेक करना पड़ेगा कि college कहाँ फॉल कर रहा है। तो आपके एक दूर के चाचा जी या मामा जी ने उस college में किया था पंद्रह साल पहले और उनकी अच्छी प्लेसमेंट हो गई थी, that doesn't mean कि आज भी होगी। ये बात समझिए आप, ये हो गया लॉजिक नंबर वन। अब logic number two, specially for management, और मैं खुद एम बी ए आप जानते हो इंडिया के टॉप college से, हमने यही नहीं समझ पाते कि मैनेजमेंट की पढ़ाई क्या है।
उसकी स्पेशलाइजेशंस क्या होती हैं। हर बंदा सोचता है जी, अक्सर बेचारे जो बी बी ए बी कॉम करते हैं, मैं एम बी ए फिनांस कर लूँ। देखिए एम बी ए फिनांस की लीस्ट जॉब्स है इन रियल वर्ल्ड, और वो जो जॉब्स हैं वो वही टॉप फिफ्टी colleges को मिलती है। तो जब आप इन colleges से एम बी ए फिनांस करते हो ना, तो बेसिकली आप फिनेंशियल प्रोडक्ट्स बेच रहे होते हो। आपको कोई इंश्योरेंस कंपनी, कोई बैंक लेता है और बिल्कुल टारगेट बेस्ड सड़क पे धक्के खाने वाली नौकरी। उससे शायद बहुत अच्छा होता अगर आप डिज़ाइनिंग में बैचलर्स कर लेते। उसकी अलग से फिर भी तो एसी बैठने वाली जॉब्स हैं। तो जब भी आप college या प्लेसमेंट फिगर देखें ना, आप साथ में ये भी तो पूछिए कि मेरी जॉब प्रोफाइल क्या होने वाली है। Most of the tier three M B S में आपको सेल्स की नौकरी मिलेगी, जिसे बोलते हैं फील्ड सेल्स। <coughs> उससे अच्छा है कि आप अपने आप को ऑपरेशन से सप्लाई चेन में स्पेशलाइज कीजिए, क्योंकि जितने भी ये ई कॉम पोर्टल आ गए हैं उन सबको उन चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो that would give you a better career than doing M B A sales और मार्केटिंग और एम बी ए फिनांस स्पेशली। ये मेरी अपनी बैकग्राउंड रिसर्च है। और उसके अलावा अगर आपने किसी ने बी एस सी फिजिक्स किया है तो आप ये देखिए शायद एम एस सी फिजिक्स करके आप, हमें लगता है कि फिर तो उसे लेक्चरार ही है, ऐसा नहीं है। कई इसरो वगैरह और भी तो बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस हैं ना जिनको इस तरह के लोग चाहिए, तो आप ये सब करके वहाँ भी तो पहुँच सकते हैं ना। मतलब और बहुत सारी जॉब्स होती हैं जो फिजिक्स का मास्टर्स कर सकता है, जो केमिस्ट्री का मास्टर्स कर सकता है, बायोलॉजी का मास्टर्स कर सकता है। You can go in a food technology company, अगर हम बायोलॉजी की बात करें, आप केमिस्ट्री की बात करें तो आप वहाँ पर जा सकते हो, which will again be a you दिमाग वाला रिसर्च वाला काम। ये हो गया थर्ड फैक्टर मेरा। मोटा मोटी दो तरह के काम होंगे ना, वैसे तीन तरह के होते हैं यहाँ, दो या दिमाग लगे लगेगा ज़्यादा या ज़ुबान और प्यार लगेंगे ज़्यादा। ज़ुबान और प्यार मतलब सेल्स मार्केटिंग की नौकरी, दिमाग मतलब doctor, BTech engineers, lawyers, lawyers में क्या दोनों स्किल की ज़रूरत है। और इसके अलावा डिज़ाइनर्स, चार्टर अकाउंटेंट्स, ये सब यहाँ को ज़्यादा रोल कर रहे हैं। जब हम पढ़ाई करते हैं हाई लेवल पे, अब अक्सर आप चाहते हो कि आपको वो जॉब मिले जहाँ इसका इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन आप सैड टू से अल्टीमेटली आपको मिलती है ये वाली नौकरी जिसमें ज़ुबान और प्यारों का इस्तेमाल करना है, सुबह शाम दौड़ना है, भागना है, क्लाइंटों से मिलना है। पर वो तो आप चाहते नहीं थे, वो तो आपकी स्किल सेट भी नहीं है, आपकी पर्सनैलिटी भी नहीं है। सो तीसरा इस फैक्टर का ध्यान रखिए कि जो जॉब भी मिल रही है, आठ लाख का पैकेज तो मिल रहा है, पर वो ये वाली दिमाग लग, वो ये लगेगा ज़्यादा, ये लगेगा, ये जो लगेगा वो एक कंफर्टेबल जॉब होगी। आप दस से छः एक एयर कंडीशन ऑफिस में बैठोगे, सर्दियों में भी हीटर चल रहा होगा, जहाँ पर ज़ुबान और पैर चल रहे हैं वो आपको सुबह से शाम धक्के खाने हैं यहाँ से वहाँ। कईयों को पसंद आता है वो धक्के खाना, तो अपनी पर्सनैलिटी ट्रेट को देखिए। बट अगर आपको पसंद नहीं आता, स्पेशली फॉर गर्ल्स, वो बेचारी ज्वाइन कर लेती हैं वो M B A B B A college ये सोच के कि हमें यहाँ की नौकरी मिलेगी, मिलती यहाँ की है। इस फैक्टर को भी हमने देखना है और उसके बाद सही फैसला कीजिए कि कौन सा एम बी ए college लेना है, कौन सा specialization लेना है, किस जगह लेना है, कौन सी कंपनीज वहाँ पर आके कौन सी जॉब प्रोफाइल देती हैं, राइट। अच्छी तरह रिसर्च कीजिए, इसे लाइफ टाइम डिसीजन।
ओके, और फिर से इसी तरह का डिसीजन अगर हमसे हेल्प करना चाहते हो तो 9643362320 पे कॉल कीजिए। Five thousand rupees is our counselling charges for forty five minute to one hour session, जिसमें आपके सारे डाउट्स क्लियर करके आपको बहुत अच्छी सलाह दी जाएगी। तो जहाँ पर आपकी लाइफ का मैटर है ना, वहाँ पाँच हज़ार रुपये का मुँह इतना मत देखा कीजिए, मेरी सलाह है। Have a nice day, bye bye.